तो फ़िलहाल आप कर ये रहे हैं, आप भावनाओं की मिठास और आसपास की मिठास के बीच मुकाबला खड़ा कर रहे हैं। आसपास मिठास तब तक नहीं आएगी जब तक हुनर न हो, प्रतिभा न हो। अब रिश्ता एक मेहनत का काम है, आपको इसे बनाना पड़ता है, आपको इसे संभालना पड़ता है, इसके कई पहलू हैं। मैं बस आपको आपकी तकनीक को अपग्रेड करने को कह रहा हूँ ताकि आप सेल्फ स्टार्ट बन जाएँ।
ये वो जवाब है जिसकी मुझे ज़रूरत है।
Answer I need. Like, can we survive with
क्या हम प्यार के सहारे जी सकते हैं बिना ज़्यादा पैसों के, या क्या पैसा ज़रूरी है? और उसके बाद हम प्यार भी खोज सकते हैं, जब भी हम ऐसा कर पाएं, अगर मिले तो।
<laughs> What you call it
जिसे आप मैं कहते हैं, अभी वो एक शरीर है, कुछ मात्रा में विचार या धारणाएँ वगैरह सब हैं, या जो भी।
हम इसी आयाम पर टिके रहेंगे। अगर आप दूसरे आयाम में जाते हैं तो मैं आपको समझ नहीं पाऊंगा।
नहीं नहीं, हम नहीं जाएँगे। और कुछ ढेर सारी भावनाएँ हैं
ठीक है।
और जीवन ऊर्जा है। उस ऊर्जा के बिना ये सब काम नहीं करेगा।
Okay.
तो ये चार आयाम हैं।
Okay.
जिसे आप प्यार कह रहे हैं, वो भावनाओं की एक खास मिठास है। सवाल ये नहीं है कि इसे किसने ट्रिगर किया।
Hmm.
बात बस ये है, किसी और की वजह से या चीज़ की वजह से आप भावनाओं की एक खास मिठास महसूस करने लगे, जो उस वक्त इतनी कीमती हो गई, आपने किडनी का वादा कर दिया।
Hmm. Hmm. Hmm.
उस एक पल में, क्योंकि वो मिठास इतनी मायने रखती थी कि
Hmm. Hmm.
Actually, in Hindi they say something, what gurda, something, what is that?
असल में हिंदी में वो कुछ कहते हैं क्या? गुर्दा या ऐसा कुछ, क्या है वो? वो क्या है?
Kidney only, ah <laughs> That
Gurda हाँ.
यही बात बड़े ज़बरदस्त तरीके से कहते हैं।
Yeah.
तो उस पल में मैं अपनी किडनी निकालकर आपको दे देना चाहता हूँ, पर बाल नहीं, उतना साफ़ है, ठीक है।
Hmm.
तो असल में ये भावनाओं की मिठास है। मिठास का मतलब ये है, देखिए, अगर शरीर मिठास से भर जाता है तो हम इसे सेहत कहेंगे। आप स्वस्थ महसूस करते हैं क्योंकि शरीर में एक खास मिठास है, मधुरता है। मिठास सुखद है, है ना? आप किसी चीज़ को स्वीट कहते हैं क्योंकि आप कहते हैं अरे वो कितनी स्वीट है, क्योंकि वो आपके लिए हंसमुख है।
Hmm.
आपके लिए, आपके अनुभव में वो हंसमुख है, तो आप कहते हैं ये स्वीट है।
Hmm.
तो अगर आपका शरीर सुखद हो जाए तो हम इसे सेहत कहेंगे। अगर ये बहुत ज़्यादा सुखद हो जाए तो हम इसे सुख कहते हैं।
Hmm.
अगर आपका मन सुखद हो जाए तो हम इसे शांति कहते हैं। आप सुखद महसूस कर रहे हैं तो आप कहते हैं मैं शांत हूँ। ये बहुत ज़्यादा सुखद हो जाए तो आप इसे खुशी कहते हैं।
आपकी भावनाएँ सुखद हो गईं, आप इसे प्यार कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा सुखद हो गईं, अब आप इसे करुणा कहते हैं। अगर ये थोड़ी बहुत सुखद सिर्फ़ एक ही इंसान के लिए हैं तो हम इसे जुनून कहते हैं।
Hmm.
ये बहुत ज़्यादा ही मधुर हो गई तो हम इसे करुणा कहते हैं।
Hmm.
अब आप कुछ कुछ इस तरह की स्वीटनेस महसूस करते हैं पेड़ों के साथ, हवा के साथ जिसमें आप सांस लेते हैं, लोगों के साथ, आपको ये भी नहीं पता कि वो कौन है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप में बस मिठास है। तो हम इसे कहते हैं करुणा। अगर आपकी जीवन ऊर्जाएँ सुखद हो जाएँ तो हम इसे आनंद कहते हैं। अगर ये बहुत ज़्यादा सुखद हो जाएँ तो हम इसे परमानंद कहते हैं। अगर आपके चारों ओर का माहौल सुखद हो जाए तो उसे हम सफलता कहते हैं। तो फ़िलहाल आप कर ये रहे हैं, आप भावनाओं की मिठास और आसपास की मिठास के बीच मुकाबला खड़ा कर रहे हैं।
Hmm.
आसपास मिठास पैदा करने के लिए हमें कई ताकतों के सहयोग की ज़रूरत पड़ती है।
Hmm.
हालातों को सहयोग करना होगा, लोगों को सहयोग करना होगा, कई चीज़ों को हमारे हिसाब से होना होगा, वरना सफलता नहीं आएगी। आसपास की मिठास तब तक नहीं आएगी जब तक कोई हुनर न हो, कोई प्रतिभा न हो, एक खास तरीके का मैनेजमेंट ना हो, इसमें कई चीज़ें हैं। लेकिन शरीर का सुखद होना, मन में मिठास होना, भावनाओं की मिठास और आपकी ऊर्जाओं का सुखद होना सौ प्रतिशत आपकी बनाई हुई चीज़ होनी चाहिए, है ना?
Hmm.
Yes or no?
Hmm.
आसपास की मिठास में सबका एक हिस्सा होता है, उसमें सबका एक रोल होता है। लेकिन बाकी चार आयामों में इस मिठास को आपको ही मैनेज करना चाहिए। तो अगर इसकी कमान आपके हाथों में है तो आप इसे हमेशा बहुत ज़्यादा मीठा रखेंगे।
Sweet. Your mind, your emotion, your body, everything, you would keep it that way.
आपका मन, आपकी भावना, आपका शरीर, सब कुछ आप इसी तरह रखेंगे, तब ये सारे संघर्ष आपके लिए कोई मायने भी नहीं रखेंगे। ये एक आयाम है। पैसा बाहरी हालातों को आसान बनाने का एक साधन है। प्यार भीतरी मिठास पैदा करने का एक साधन है।
लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अंदर की मिठास या बाहर की मिठास दोनों में समय लगता है उस मिठास को बनने में।
Sweetness.
No, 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 no.
हाँ?
जैसे अगर मुझे सफल बनना है,
बाहर की मिठास को समय, ऊर्जा, कोशिश, चीज़ें चाहिए होती हैं।
जैसे एक रिश्ते को देखभाल की ज़रूरत होती है, आपको उसे वक्त देना पड़ता है।
देखिए, वो एक अलग चीज़ है, मैं यही फ़र्क बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, प्यार वो है जो आपके भीतर होता है, ये आपके दिल की मिठास है।
Hmm. Hmm.
रिश्ता कभी-कभी ये मेहनत का काम होता है।
ओ, जब मैं प्यार की बात करता हूँ तो मैं आध्यात्मिक बात नहीं कर रहा, ये सब रिश्ते के बारे में ही है, सब कुछ।
नहीं, मैं कोई आध्यात्मिक बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें कुछ भी आध्यात्मिक नहीं है, ये भावना है।
Okay.
देखिए, अभी इस समय आप मुस्कुरा रहे हैं, क्या यह आध्यात्मिक है या बस एक आम मुस्कान है?
हाँ।
हुँ?
Spiritual.
आध्यात्मिक आयाम मैं नहीं समझता, मैं पूरा
यही तो, आपको उसे समझना नहीं है क्योंकि आपको उसे वो नाम भी नहीं देना है। मैं बस ये कह रहा हूँ, अगर आपका शरीर सुखद महसूस कर रहा है, आप स्वस्थ और बढ़िया महसूस करेंगे।
Hmm.
अगर आपका मन सुखद महसूस कर रहा है तो आप शांत और खुश महसूस करते हैं। अगर आपकी भावनाएँ सुखद लग रही हैं तो आप प्यार में और करुणा महसूस करते हैं।
तो आप इसे आध्यात्मिक और गैर आध्यात्मिक बकवास क्यों कहना चाहते हैं? ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। तो अभी आप यहाँ बैठे हैं, आपकी भावनाएँ बड़ी स्वीट हैं, किसी चीज़ या किसी और के लिए नहीं, आप बस यहाँ बैठे हैं, भावनाएँ स्वीट हैं। क्या आपके साथ ऐसा हुआ है? किसी के यहाँ होने की ज़रूरत नहीं है, बस यूँ ही। अगर कुछ है तो आप उसे शेयर कर सकते हैं, अगर कुछ नहीं है तो आप यहाँ बहुत ही मधुर भावना के साथ बैठ सकते हैं। अब रिश्ता निभाना एक मेहनत का काम है, वो बाहरी सफलता है। आपको इसे बनाना पड़ता है, इसे संभालना पड़ता है, इसके कई पहलू हैं। खैर, हो सकता है दूसरा इंसान भी आपके बाहरी हालातों को देख रहा हो, ठीक है? वो सिर्फ़ आपके दिल की मिठास को नहीं देख रहे हैं, वो इसे भी देख रहे हैं कि आपने क्या पहना है, कौन सी गाड़ी चलाते हैं, आप कैसे हैं, आप कौन हैं, ये सब कुछ वो देख रहे होते हैं।
Yeah.
तो एक रिश्ते में वैसे आयाम होते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि ये उनसे आज़ाद है। खैर, जब गुर्दे वाली चीज़ होती है तो शायद थोड़ा बहुत वो उसे पार कर जाएँ, पर इसका मतलब यह नहीं है कि वो इससे पूरी तरह मुक्त हैं।
Hmm.
नहीं, ये हमेशा शामिल होता है, भौतिक चीज़ें शामिल होती हैं, है कि नहीं?
Uh,
ये मिठास, आपने प्यार को क्या कहा? दिल की मिठास।
हम्म, आपकी भावना की मिठास
मेरी भावना की मिठास अगर ये दो तीन लोगों के साथ हो तो?
ये दो तीन चीज़ों के साथ नहीं हो सकती, ये सिर्फ़ आपके भीतर हो सकती है।
हम्म, एक ठीक है।
ये सिर्फ़ आपके भीतर होती है।
अगर ये मेरे अंदर होती है।
नहीं नहीं, तीन लोग इसे पैदा कर रहे होते हैं।
ah.
हो सकता है तीन लोग इसे पैदा कर रहे हों। मैं आपसे पूछता हूँ, आप धक्के से स्टार्ट होने वाली मशीन बनना चाहते हैं या self start machine?
Self start.
Self start यानी आपकी स्वीटनेस आपके द्वारा चालू होने वाली चीज़ होनी चाहिए। अगर आप इसे शेयर करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं। आप इसे शेयर नहीं करना चाहते आप मत कीजिए, पर आपको स्वीट रहना चाहिए, आपको अपने लिए ना कि किसी और के लिए। देखिए, प्यार किसी दूसरे के बारे में नहीं है, ये आपके जिंदा होने की स्वीटनेस है, है ना? क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है? दूसरे लोगों, रिश्तों जैसी चीजों के बारे में भूल जाइए, लेकिन क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है अगर आप यहाँ बैठें,
You are pleasant by your own nature, somebody need not come and poke you.
आप अपने ही स्वभाव में सुखद हैं, आपको सुखद बनाने के लिए किसी और को आपको कोंच कर उकसाने की जरूरत नहीं है। अभी आप कह रहे हैं कि तीन लोगों को आकर मुझे उकसाना पड़ेगा मुझे सुखद बनाने के लिए। बड़ी खराब मशीन है।
<laughs>
आपको पुरानी एम्बेसडर्स याद हैं?
Yeah.
हमेशा उन्हें ढलान पर पार्क किया जाता था क्योंकि सुबह आपको धक्का देना पड़ता था। अब सारी कार सेल्फ स्टार्ट हैं। सुधार आया, तकनीकी सुधार है कि नहीं? मैं आपसे सिर्फ आपको आपकी तकनीक अपग्रेड करने के लिए कह रहा हूँ ताकि आप सेल्फ स्टार्ट हो जाएँ। जब आप सुबह उठें तो आप खुशी और प्यार से भरे हों। अगर कोई आया तो हम शेयर करेंगे, कोई नहीं आया हम तब भी बढ़िया हैं।